प्रेच्च माध्यमात्ना आनी अपली भूमी का विक्त के लिए कि माननिय पंतबदा नरेंद्र मोदी जी आमचे जिरहमंति अमीश्या जी आनी आमचे केंद्री नेकृत्व जोकाई निर्ने मुख्यमंतिय बदल करतील त्या निर्ने आला पूर्ण समर्तन मानानिय एकनाशिंदे चे रहील आनी सिवसेन चे रहील या पद्धतिंच महायुती मनून चन्नी जी अत्यन्त महत्वाची भूमिका घेतली आनी जेकाई विरोधी पक्षाल चे तूंडा चे वाफा सुरू होते है ता वाफा वाफा चे रहे लिया आनी चन्नी जाप पद्धतिंच ने या महाराष्टा चे विकासा करता एकनाशिंदे चे रहील के ला है थरतर रामी आधी पसुनत एकनाशिंदे चा काम भकतों है देवेंडर फण्डवी सरकारस्तान ना एकना शिंदेजी नी मंत्री मुनून उठ्खुष्ट काम केला आपले सम्रुद्धी महामार्गाला देवेंडरहीं चा सुबद खांजाला खांजाला उन्योडा मुटा महामार्गा पूर्ण केला उद्धव ठाकरे नी भारतियंता पटला धोका जिला ये एकना सिंदेजी ला न पटले मुला हिंदुत्वाची भूविका घेवून हिंदु उद्धै सम्राट बाड़ासाय ठाकरे येंचा विचाराला पुलो नेवून पुना या महाराष्टा मदे सिवस्याईचा सरकार आन्ने करता मोटे भूविका घेतली महाराष्टा चे लोकाप्रिय मुख्य मंत्री मनून अडिच वर्षा मदे एकना सिंदेजी नी या महराष्टाला विकसिद राज्य करना करता मोदी इंचे नेतो तो आम दे काम सुरू किला राज्य चे आम चे नेते देवंडर फणडविजी आंचे खंदाला खंदाला हून और अजित पवराँ ची साथ ग्यों या महराष्टाला डबल इंजिन सरकार्चा कसा दबल इंजिन्जी सरकार्चा माध्रामातन या महाराष्टाला पुल्णने नेकरता काम केला खरतर एकना शिंदेजी सरकाई कनखर मुख्य मंत्रे महाराष्टाला या ठिकानी तैंचा कामातन तैंटी पुल्णने ता प्रेश्चन केला मिराटा आरक्षन, ओभीसी आरक्षन, सामाजीक समता, सामाजीक नियाए, आधिवासिन नियाए, समाजाच्या प्रत्य घटकला नियाए, विकासाला नियाए, देवेंद्रेगी चा कालातले, जेकाई प्रकल्प चौदाते, एकोनी चा कलाता पुर्ण होते, ते प्रकल्प प आमचा दोने उपमुख्यमंती एकनाजी देवेंद्र जी अजित दादाय तिघन नी मुडून या महाराष्टा चा मुख्यमंती माजी लाड़के बहीं सार की योजना एक रुपय मदे शेतकर लापी क्युमा योजना सेल शेतकरा ते वील माफिय सेल या सर्व योजनान ना म महाराष्टाच्ये चावदा अकोटी जनती करता एक मोटी भूमिका है, महाराष्टाच्ये एकन भारती यल्पन्द पारिटीचा लाखो कारे करते चा मुतीने, या पक्षाचा अध्यक चमनूं चैन्नी गट्न भूमी का बद्दल मी तैंचा स्वागत करतों आनि चैंची भूमी का ही महराष्टा पुड़ने ना रिया है मोदी जिन चा नेतुरुत्वत ला विकसित भारत आनि विकसित महराष्ट या करता अधिक मजबूत करना रिया है आनि मनुन खरयारता ने मालानी एकनाजी और देवेंद्र जी अजित दाद आनि जा पध्देतिने आ महराष्टा अभुत्पुर्व विजेव प्राप्त जेला है या अभुत्पुर्व विजे आमदे लोग से बेचा बड़े सई आनि आता विधान से बेचे वड़े साई तीने नेत्यानी जा पद्दे तीने या महराष्ट आला ने आमच्या इतर पक्षानी सुद्दा एकत्र यून या महराष्ट आला जो बैंडेट मिलाला है न भूतो पविश्यती हूँ छकेल कदी जिवना मदे कदी आता परंत चा इतियासा मदे हाँ मैंडेट कदी मिलाला नाई ते वड़ा मैंडेट आमच्या या नेत्रूत मानी मिलाला है मोधी इंचा नेत्रूत मामदे हाँ मूठा मैंडेट आमच्या महराष्ट तीने नित्यानी मिलाला आनि ही माहायूती भक्कम कानता प्रेतनास चैनि किला सिंदे साहिब आनि सांगीत ले गोष्ट खरिया है सिंदे साहिब ये कदीत रड़ना नी नहीं है ते लड़ना रहा है जेवा ते उद्धव ठाकरेंचा सरकारला लात्वरूं बाहर पढ़ले ते बाहर ते रड़ना पढ़ले लड़ूं पढ़ले लड़ूं केनि आपने सरकार बनोला खरतर ते कदीत रड़ूं चैनि राजकारन करत नहीं एक लड़वया नितामुन केनि आपने राजकारन उभकेला है आज प्रचन्ड घट्ट माहायूती एकनाजी चे बोलने तुन पूर्ण जलिया है ती मजबूत है ती अबेद्य है महाविकास आगाड़ी चे नेते या महायुति ला गालबोट लाउने ता प्रत्न करतो थे वाड़ा उठने ता प्रत्न करतो थे पनाज एकनाजी ने जा पद्धेती ने या महाराष्ट ला तें प्रूत्वावर खर्यारता ने अभिमाना है कि महायुति चे नेते कसे असावे जा पद्देईन देवेंद्र जीनी आपना जीवना मदे जेवा जेवा पक्षान जेजे आदेश जिले ते आदेश जशे पाडले आनि महायुति मुन एकना सिंदेज जीनी जी भूमी का घहला का घहला पाईजे ती भूमी का योग्या पद्देची ने याठी कानी महाराथ ज़तमन वनली खर्यारता ने मी एकना सिंदेज तो मना पासुन अभिनांदन करतो त्यांचे याई भूमी का चा अभिनांदन करतो कारण मी इस आगाएचो आमचे सर्वाच्च शे प्रक्षाचा अद्धेक्ष मनुन तीन निवनुन दोन निवनुन का माज़ा समोर जाले है। प्रक्षाचा अद्धेक्ष मनुन तीन निवनुन का माज़ा समोर जाले है। भारत ये जन्ता पार्टरी चा वतिने खोग अभिनुन दोन का माज़ा समोर जाले है। आमसी लडाई मुख्यमंत्री पदा करता नहीं है। आमसी लडाई मुख्यमंत्री जाहिर जाले होते। शरत पवार्जी गडए तीन मुख्यमंत्री जाहिर धाले होते उद्धावट अकरेत तुम माला मायी ती है मुल्गाय मुख्यमंत्री उद्धावट अकरे मुख्यमंत्री मंजे महाविकास आगाडी ही मुख्यमंत्याची लड़े लड़तो ते आनि भारती जन्तापर्टी सिवसे ना अनि अजित पवार जी अकना सिंदे जी आमी महाराष्ट चा चौदा कोटी जन्ते चा विकासा की लड़े लड़तो तो आनि मनुन जन्ते नी आमता मैंडेट स्विकारला जन्ते नी आमता जाहिर नामा स्विकारला जन्ते नी आमता मैंडेट स्विकारला जन्ते नी आमता मैंडेट स्विकारला जन्ते नी आमनाला मैंडेट स्विकारला जन्ते नी आमनाला मैंडेट स्विकारला जन्ते आमनाला मै पुर्चा कड़ाई ते महायूती चे आमचे नेते आहे तज शीवज सेना मजबूत करना करता आनि भारती अंता पारटी आनि आमचे तिने पक्ष पुला नेना करता एकना जी नी मोठा काम के लाहे मी पुना एक दा एकना जी चे भुमी के चे स्वागत करतों माननिय देशाचे पंतवधा निरेन मोदी जी आमचे केंद्रे नेतृत्व अमीद भाहिशाहा है आनि आमचे केंद्रे नेतृत्व जी काई निर्ने करेल तäter निर्ने आला ते Wanna पाठिमा दर्शव ला मी पुना आमच्या नेत्रुत्वासी बस्तील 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 आमच्या देव काई काई चाटिकानी पोटफोलियो कुनला जावे, काई काई पालक मनती कुटले असावे, आसा एक मायुतीचा शेवटी सरकार असता ना अने गोश्टीचा विचार कराव लगतो, त्या मुला केंद्रा तामती नेते बस थील, आनि एकनाजी बस थील, आनि निर्ने कर थील. असा है, माननी एकनाजी नी काई मतला कि केंद्री ये नेतुटव, आनि अमचे देशा चे पंतावदा नरेज रमोधी जी, आनि आमचे ग्रह मंतोडी आमचे केंद्री नेतुटव जो निर्ने करेब, त्या निर्ने आच्या पाटी, शीव, पूर्ण पने एकनाजी शिंद प्रची नियर्दाइब प्रची पार्टी चे लोक एकना जी रोड़ा बन लेले आहे एकना जी सरकास्ताफन करुदेना करता पुला होईल निच्चित पने आमचा केंद्रे नेत्रूतों योगे निर्ने करेल पुला होईल निच्चित पने आमचा केंद्रे नेत्रूतों योगे नहीं है लिच्चित पने आमचा केंद्रे नेत्रूतों योगे निर्ने करेल गंद्रिया नित्रुत्वे जो निरनाय करें तो भाज़पालें मानने अस्तो तो एकनाजिलाय मानने अस्तो तो अचीड दालें मानने अठीर यूलाब判 में अपलयला आता तुम्ही प्रश्णार अपना गोलगल प्विरुता है काई प्रश्ण उद्या का ठेवा, काई उद्या बोलू, काई परवा बोलू, आपन रोज बोलू, काड़ी करून नका मी रोज बोलना रहे, पन मी पुना एकदा, माना ने एकना शिंदे जी, आनी संपुर्न सिवे से ना, आनी एकना जी चा भूमी के बद्दल चा, खुब को पना पसुन अभिन देने, देखिए, महाराइश्ट के, महायूति के, हमारे अत्यनत महत्वपुर्ना सीनियर लिडर्ज, जो महायूति को बहुत ही अच्छे तरह से जिरोंने आगे लेकर गया, और बहुत ही बड़े जिलके नेता, हमारे महाराइश्ट के मुख्यमंत्री एकना सिंदे जी का, मैं बहुत बहुत आभार करता हूँ, उनका अभिन देन भी करता हूँ, उन्होंने, आज पश्टरूप से, जो जो लो महाराइश्ट की जनता को देश्टी जनता को बताया, कि महाराइश्ट की सरकार के बारे में, महाराइश्ट के मुख्यमंत्री के बारे में, जो भी निर्ने करेंगे, वो माननिय प्रधान मंत्री, नरेंद्र मूदी जी, हमारे अमिद भाई, और हमारा केंद्रे नेतूत्व को निर्नाय करेगा वो हम सब को मानने हैं यह भूमी का माननी एकनाश इंदे जी ने ली है यह महाराश के हित के लिए महाराश को आगे लेके जाने के लिए विकसित भारत के साथ विकसित महाराश के लिए बहुत मत्तोपुर्णा है, बहुत लोगों ने एकनाज सिंदी जी के बारे में प्रश्ण चिंदर रिमान किये थे, महायूती के बारे में प्रश्ण चिंदर रिमान किये थे, एकनाज जी नहीं चाहते कि महायूती की सरकार बने वगरे वगरे बहुत जुट बोला गया था, बहुत गहर समझ फेला गए थे अनेक यूट्यूबर्स के माद्यम से अनेक सोचल मिडियां के माद्यम से प्रश्चनल चिन्न उठाए गए थे लेकिन उन्होंने आज जिस प्रकार से भुमिका लिए वो महायूती मजबूत करने के भुमिका है येंडियों को ताकत देने वाल भाजवपा को धुका दिया था उस समय माननिये एकनास सिंदे जी को वो गड़बंदन नहीं चला महावीका सागाडी का उनने का कि हिंदूगृदे समराज भाड़ासाइफ ठाकरे जी की भुमिका के खिलाप ये महावीका सागाडी बनी है एक सच्चा सिउस्षानिक होने क नाते उन्होंने उस गड़बंदन को महाविकास आगड़ी को लात मार कर भारती जन्ता पर्टी महायूती की सरकार लाने के लिए बहुत मतोपुन भूमिका निवाई और ये भूमिका लेते वाक उन्होंने हिंदू उर्दय सम्राप बाड़ा साथ ठाकरे जी का जो अजन्ट जी ने 2014 से 19 के समय देवेंद्र जी के समय जो प्रोजेक्ट बन पड़े हुए थे सारे प्रोजेक्ट सुरू करवाए सारे प्रोजेक्ट पुरा करने का काम किया है हमारे देवेंद्र जी एकनाज जी और अजित दादा मिलकर देश में कहीं नहीं ऐसी योजनाए बनाई हमा लड़ने वाले नेटा है इस प्रकार से उनने काम किया रात दिन जन्ता का काम करके उन्होंने एक अच्छा मुख्यमंति पद के लिए काम किया और उन्होंने जिस्पकार से योजना लाई हमारे सारे नेताओं के साथ बैठकर मुख्यमंति माजी लाणके वहीं योजना एक रुपया में किसानों को इंसुरंस योजना हो क्रॉप इंसुनेंस हो, हमारे किसानों को बिलली-बिल माप करने का हो, भूस सारी योधना में बता पहूंगा, और उन्होंने योधना तो पूरी करने का प्रयास किया ही, और जो महायूत्य का आगे का जो मैनुफेक्टर बनाया है, वो हमारे केंद्रे नेतुर के साथ बैठक जिस प्राकार से देवेंद्र जी एकनाज जी मिलकर जो manructure बनाए गया आने वाली सरकार क्या करने वाली है 24–29 की उसके उपर हमने महाराष में होट मांगे हमें mandate मिला और व Gefनेट बहुत बहुत जबर्दस्त मिला है आज तक के महाराष के इतियास में महाईुती कोई भी महाईुती को ऐसा मैंडेट नहीं मिला वो मैंडेट मिला है एकनाज जी ने जिस प्रकार से काम किया उसका मैं बहुत भोछ अभीनिजन करता हूँ और एकनाज जी की भुमी का ये सहन्च पष्ट है महायुटे को मजबूत करना है एंडीयू को मजबूत करना है सास्ता डबल इंजन सरकार को आगे लखे जानी है आने वाले दिनों में 14 करोट जनता का जो मैनुखष्ट मनाया है उसों पूरा करना है हमें जनता को देवे आसपस उनको पूरा करना है इसलिए एकनाजी ने पूरी तरह से अपना महाराथ जन्ता के सामने पूरी तरह से बात रखी और जो बात रखी है मैं इसलिए अभिनंदन करना चाहता हूँ 25 लाख, 50 लाख कारे करता हूँ के और से भरतियन्ता पार्टी के कि उनकी भूमिका एंडिय मजबूत करने की है, उनकी भूमिका प्रधानमंती मोदी जी के नित्वत्वों में विकसीत महाराथ की है उनकी भूमिका हमारे अमित भाई के साथ मिलकर आगे लेके जाने की है तो मुझे लगता है एकनाश सिंदे जी की भुमिका ये महराट के लिए और आने वाले महराट के विकास के लिए सभी समाजों के लिए सभी विकास के अजेंटा पूरे करने के लिए महतोपुर्णा है इसलिए मैं महाराष्टी जनता के और से और भरती जनता पार्टी के और से एकनाश शिंदे जी का बहुत-बहुत आभार वित्त करता हूँ अभिनाधन करता हूँ जब जब महाविकास तकाड़ी हारती है तब तब ईवीम खराब होती है जब-जब हम चुनाव जीतते हैं तब उवीम खराब होती है वो जीतते है तब उवीम अच्छी होती है चार मेने पहले 31 सांसद चुन के आ है माविकास आगड़ी के तब वो EVM अच्छी थी हमने EVM के उपर पुरा विश्वास करके हमारी हार जा हुई है हमने आकलन किया हम महाराष की जनता के पास गए दुबारा मैंडेट मांगा मुदी जी के चुनाव में हम कुछ कम रहे क्योंकि महाविकास आगड़ी ने जनता को भ्रमित किया था कंफुजन त्यार किया था हमने पुरी तरह से कन्वेस्चन का प्रयाश किया लेकिन तब जनता नहीं मानी उन्हें जूटा बताया गया था लेकिन जूटा एक बार बोल सकते हैं अब जनता को समझ गया है कि जूटे का बाजार है यह भवणडर लोग है अर इसलिए फिर हम जब जूटा के पास गए तो जनता ने हमारे मैनिफेस्टों को शुकार किया माननि एकनाज जी की मुक्य मंत्री की कारेकाल में जो योधना हमने की उसको शुकार किया मानने मूदी जी की सरकार के सव दिनों के काम जंता ने मानने किया मूदी जी का नेतरूत वो मानने किया मूदी जी के तिसरी टर्म के काम ये महराठ के लिए होने चाहिए इसलिए जंता ने मैंडेट दिया मूदी जी के प्रधानमंत्री बनने के बाद महाराष्ट में फिर एक बार बहुत बड़ा तुफान आया जो जनता पुरी ताकस के साथ मुदी जी के साथ खड़ी हो गई और उसके साथ एकनाजी ने किये हुए काम हमारी देवेंदर जी अजित दाजा ने किये हुए काम को शुकार किया गया जनता ने 52% होट शेरम को दिया और महाविकास आगाड़ी 33% पे रुख गई उसकी इतनी हाला खराब हुई कि महाविकास आगाड़ी को पिछले बार 2.50.000.000.000 मिले थे अब उनको 2.70.000.000.000 मिले 33.000.000.000 कम हो गए महाविकास आगाड़ी के महायूति के 2.48.000.000.000 मिले थे हमारे होट 3.70.000.000.000 हो गए देखिए जनता न्याय करती है जनता ने न्याय हमसे किया है और जिस प्रकार से इवियम की बात करते हैं न फिर नान्देड लोगसभा जीते हो बिदान्द सभा के साथ जो बाई एलक्षन लगाता नान्देड लोगसभा का वाव हो जीत गये ना कॉंगरेस पार्टी कि वाई उवियम खराम नी थी वाई उवियम अच्छी थी नान्देड में साथ में चुना हुआ आप समझ लेकिए बैनों भाईयों कि चुना अभी हुआ है इवियम के साथ हुआ नांदेर भी चुना हुआ नाकपुर भी चुना हुआ पिर नांदेर लोगसभा जीत गये ना नांदेर लोगसभा कांग्रेश जीती है अहां हम आर गये वहापर हमने आ शुदर जाना चाहिए अभी भी कुछ फाइदा होगा सुदरने से अब इवीम पे आप आरोप करेंगे नाना पटोले जी ने पहले निर्ने करना चाहिए मल्लीकाजु खरगे ने कि नाना पटोले 206 से उट से जितते हैं भई नाना पटोले इवेम के बारे में नहीं बोले त पहले जाकर अपने गाव में देखें कहा का लोगों ने उनको नका रहा है ये कहारना चाहिए जब हारते हैं आधमी ने उसमें हार से सिखते हैं और आगे जाते हैं कॉंधर परटी मुझोरी करती है इससे लिए हारती है कि देखिए भई हार स्विकार कर लीजिए जनता को मत ऐसा कोशिये जनता के दरबार में निरने हुआ है आप जनता का मेंडेट यह है कि वो मूदी जी के साथ है एक यह चैट्ज नाय नियु आग एकुट है? जंवरेके पर्यार्गेर स्ट्रियर में खीर कार्वार्च द खेटर है? जंवरेकें लोगाइब है दो खेटो और चोंदरोल ригी आवतो ay जंतारया है प्लिवाइ।